जब भी किसी भी जगह पर लाइट चली जाए तो हिंदी में कहते हैं लाइट गई, पर English में बोला था the current has gone, the current has gone. और लाइट आ जाए तो the current has come, the current has come. या इसकी जगह कुछ लोग हालांकि ये भी बोलते हैं the electricity has gone, the electricity has come, पर गलती से भी कभी light has gone, light has come नहीं बोला जाता है। देयर इज पाकट भी बोलते हैं लोग, पाकट हो गया है तो देखिए पावर तो वर्ड ही नहीं है English में, या तो इसको ब्रिटिश English में बोले पावर, या इसको अमेरिकन English में बोले पा। सो देयर, देयर इज पाकट भी बोला जाता है, पर आप जनरल सेंस में इसको use नहीं करेंगे। और मैं तो एक उम्मीद करूंगा कि आप लोग ज्यादा अच्छा है कि ये बोले the current has gone, the current has come. जैसी लाइट गई the current has come, gone, light I the current has come. बचपन में तो क्या करते थे छोटे बच्चे, मुझे अभी तक ध्यान है, जैसी लाइट जाती थी तो चिल्ला कर ओ, they use to shout a lot. अब आपको शाउट करने की जरूरत नहीं है, आप तो सिर्फ लोगों को इन्फॉर्म कर सकते हैं जाकर द करंट हैज गॉन। आप इन्फॉर्म कर सकते हैं द करंट हैज कम। जैसे ही लाइट आए, जैसे ही लाइट आए, इसकी प्रैक्टिस कैसे करेंगे, जैसे ही लाइट आए आप लोगों को जब बताते हैं लाइट आ गई तो English में बोला था द करंट हैज कम, लाइट चली गई द करंट हैज गॉन। यहां पर मैंने दी इलेक्ट्रिसिटी क्यों बोला? देखिए इस English का एक रूल है, हालांकि इसके बारे में हम बाद में और ज्यादा डिस्कस करेंगे, कि जहां वॉल साउंड आती है टी एच ई को दी प्रोनाउंस किया जाता है, जहां कॉन्सोनेंट की साउंड आती है यानी कोई, अ, व्यंजन की आवाज आती है तो वहां पर इसको द बोला जाता है। तो जैसी लाइट जाए द करंट हैज गॉन, जैसी लाइट आए द करंट हैज कम, चाहे आप बोलें दी इलेक्ट्रिसिटी हैज गॉन या दी इलेक्ट्रिसिटी हैज कम, है ना। पर इंपॉर्टेंट बात है, कितनी छोटी सी चीज और सबसे ज्यादा काम आती है। लाइट तो बहुत जाएगी ही जाएगी, इंडिया में लाइट जाती ही है, तो जैसे ही जाए द करंट हैज गॉन।